हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का मेरे YouTube channel the knowledge date में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, भारत सरकार परमाणु ऊर्जा विभाग राजा रमन्ना प्रगत प्रौद्योगिकी केंद्र में आ गई हैं। डिप्लोमा, डिग्री और आईटीआई के पदों पर वैकेंसियां। यहां पर आपको वेबसाइट rrcat.gov.in पर जाना है, यहीं पर आपको सारी जानकारी मिलेगी। देखिए, घोषणाएं हैं यहाँ पर, घोषणाओं में ही आपको सारी जानकारी मिलेगी। राजा रमन्ना प्रगत प्रौद्योगिकी केंद्र इंदौर के विभिन्न विषयों पर पात्र अभ्यर्थियों से वैज्ञानिक सहायकों और टेक्नीशियन के पदों पर ऑनलाइन आवेदन यहां पर आमंत्रित किए गए हैं। इसी टैब पे आपको क्लिक करना है। जैसे इस पर टैब पे क्लिक करेंगे, आपके सामने जितनी भी करंट ओपनिंग्स है ये सारी आपके सामने यहाँ पर दिखा दी जाएगी। अब इन्हीं करंट ओपनिंग में आपको इसकी सब की जानकारी मिलेगी। Online application are invited from eligible candidates. तो यहाँ पर डिटेल दी हुई है हिंदी में, इंग्लिश में, कास्ट सर्टिफिकेट का फॉर्मेट दिया हुआ है और अप्लाई करने का लिंक दिया हुआ है। उसके बाद में आप डिटेल्स हिंदी या इंग्लिश कोई भी खोल सकते हैं, कोई भी एक को टैब पे क्लिक करेंगे आपके सामने पूरा नोटिफिकेशन यहाँ पर खुल जाएगा। देखिए, नोटिफिकेशन की जानकारी मैं आपको दे देता हूँ। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक ज़रूर करिएगा। देखिए, government of India department of atomic energy की ओर से ये नोटिफिकेशन जारी हुआ है, जिसमें पोस्ट कोड बी वन से लेकर के B two, B three, B four, B five, B six, B seven, B eight, B nine और B ten, B eleven, B twelve, B thirteen, इतनी बी तेरह तक की पोस्ट है। बी वन से लेकर के बी तेरह तक की पोस्ट है। इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या क्या है, पे स्केल कितना है, सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में दूंगा। अगर आपकी वो क्राइटेरिया और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन मैच करती है, इस फॉर्म को आप अप्लाई कर सकते हैं। फॉर्म किस तरीके से भरना है ये भी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो पोस्ट कोड बी वन की हम बात कर लें, साइंटिफिक असिस्टेंट सी की पोस्ट है, जिसका पे लेवल सेवन मैट्रिक्स का है, चवालीस हज़ार नौ सौ की बेसिक रहेगी, प्लस जो गवर्नमेंट के अलाउंसेज है वो आपको एडमिसिबल भी रहेंगे। ग्रुप बी की पोस्ट है, नॉन गजटेड पोस्ट है। अब यहाँ पर डिप्लोमा मैकेनिकल में और ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग में है तीन साल का, तो आप बिल्कुल भी इसको अप्लाई कर पाएंगे। साथ ही साथ चार साल का एक्सपीरियंस है आपको, तो आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। साइंटिफिक असिस्टेंट के लिए भी यहाँ पर ग्रुप बी की नॉन गजटेड पोस्ट है, डिप्लोमा है आपका मैकेट्रॉनिक्स में, तो आप बिल्कुल भी कर सकते हैं। चार साल का अनुभव इसमें भी मांगा गया है। साइंटिफिक असिस्टेंट की पोस्ट के लिए यहाँ पर डिप्लोमा ज़रूरी मांगा गया है। कुछ वैकेंसीज़ में यहाँ डिग्री भी मांगी गई है, किस में मांगी गई है वो भी मैं आपको आगे वीडियो में बता देता हूँ। तो यहाँ पर इलेक्ट्रिकल में अगर डिप्लोमा है तो भी आप इसमें सेम पे, पे मैट्रिक्स लेवल पर आप अप्लाई कर पाएंगे। इलेक्ट्रॉनिक्स और इलेक्ट्रिकल में है तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ आपके पास चार साल का अनुभव भी होना चाहिए, उसके बाद ही आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। Electrical, electronics, electrical and electronics engineering, ये सारे इसके समकक्ष मान, माने जाएंगे। साइंटिफिक असिस्टेंट बायोलॉजी में आपने बीएससी किया है बायोलॉजिकल साइंस में, बॉटनी के साथ माइक्रोबायोलॉजी या बायोटेक्नोलॉजी में, तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन आपका साठ परसेंट मार्क्स होना चाहिए। इसमें आपका कोई भी एक्सपीरियंस की मांग नहीं की गई है। साइंटिफिक असिस्टेंट बी इलेक्ट्रिकल के लिए आपकी मिनिमम एज अट्ठारह साल होनी चाहिए। डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल में होना चाहिए, इसमें भी कोई आपका मांग नहीं की गई है एक्सपीरियंस की। उसके बाद में इलेक्ट्रॉनिक्स की भी पोस्ट है, डिप्लोमा इलेक्ट्रॉनिक्स में है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी इसमें एक्सपीरियंस की मांग नहीं की गई है। तो दो तरह की पोस्ट हैं साइंटिफिक असिस्टेंट बी में, एक में आपका चार साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है और एक में चार साल का एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है। जिसमें चार साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है उसका जो पे लेवल है चवालीस हज़ार नौ सौ का है और जिसमें एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया उसका पैंतीस हज़ार चार सौ का पे लेवल है। ये दोनों ही चीज़ें अलग अलग है, इस चीज़ को ध्यान देने की आपकी बहुत ज़रूरत है। अब मैं आ जाता हूँ टेक्नीशियन के पदों की वैकेंसियों पर। टेक्नीशियन की पदों की वैकेंसी वी थर्टीन के बाद सी वन से स्टार्ट हो रही है। टेक्नीशियन जो ग्रुप सी की पोस्ट है, नॉन गस्टेड पोस्ट है, पच्चीस हज़ार पाँच सौ का पे लेवल है यहाँ पर। मिनिमम एज आपके अट्ठारह साल होनी चाहिए, मैक्सिमम पच्चीस साल। हालांकि आपको गवर्नमेंट रूल के according S C S T O B C को यहाँ पर गवर्नमेंट रूल के अकॉर्डिंग एज में छूट मिलेगी। अब इसमें टेक्नीशियन के पास चार साल का रिलेवेंट एक्सपीरियंस होना चाहिए, साथ ही साथ आपके पास एसएससी यानी कि साइंस विद मैथ से अपना आपने एसएससी किया हो विद सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ, यानी कि आपने अगर सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ क्वालिफाई किया है तो आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। उसके बाद में सी टू की पोस्ट है, इसमें भी आपका सेम क्वालिफिकेशन मांगी गई है। सी थ्री की पोस्ट के लिए भी आपका यहाँ पर सेम क्वालिफिकेशन मांगी गई है। ध्यान दीजिएगा पच्चीस हज़ार पाँच सौ का पे स्केल है इसका, नॉन गस्टेड ग्रुप सी की पोस्ट है ये। इलेक्ट्रिकल में अगर आपका एसएससी विद साइंस है तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन साठ परसेंट मार्क्स के साथ आप पास होने चाहिए। एसएससी यानी कि ट्वेल्थ आपने पास किया तो बिल्कुल भी आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। नेचर ऑफ ड्यूटीज़ भी इसमें बताई गई है। सभी का लगभग एजुकेशनल क्वालिफिकेशन सेम है। ट्वेल्थ आपने पास किया साइंस और मैथ के साथ तो इसमें अप्लाई आप कर पाएंगे। देखिए यहाँ पर साफ साफ इंडिकेट कर दिया गया एनटीसी यानी कि आईटीआई पास आउट दो साल का ड्यूरेशन है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एनएसी दो साल का ड्यूरेशन साथ में अप्रेंटिसशिप है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। आईटीआई पास आउट है और एक साल का ड्यूरेशन है प्लस एक साल का रिलेवेंट वर्क एक्सपीरियंस है तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एनटीसी आईटीआई पास आउट है प्लस एक साल का ड्यूरेशन है और एक साल का आपके पास अप्रेंटिसशिप है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। यानी कि आपने अप्रेंटिस किया है या फिर आपने कहीं पर एक्सपीरियंस लिया है तो भी आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है मैं आपको बता देता हूँ। बी वन से लेकर के बी ट्वेल्व तक जो कि आपकी साइंटिफिक असिस्टेंट की पोस्ट है उसमें आपका एग्जामिनेशन होगा और उसके बाद में इंटरव्यू होगा। इंटरव्यू के बाद में आपका सिलेक्शन किया जाएगा। बी बी वन से लेकर के बी थर्टीन साइंटिफिक असिस्टेंट की पोस्ट के लिए general awareness, communication skill, computer knowledge, reasoning, numerical aptitude, proficiency test, specialise subject, ये सारी चीज़ें आपकी यहाँ पर रिटर्न एग्जामिनेशन में ली जाएंगी। उसके बाद आपको इंटरव्यू के लिए सेलेक्ट किया जाएगा और इंटरव्यू के बाद में आपको यहाँ पर आपका सिलेक्शन हो जाएगा। टेक्नीशियन की पोस्ट के लिए अलग है प्रोफार्मा, मैं बता देता हूँ। आपका पहले प्रीलिमिनरी टेस्ट होगा। प्रीलिमिनरी टेस्ट में मैथ, साइंस और जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे। अब यहाँ पर एक मार्क्स डिडक्ट किए जाएंगे निगेटिव मार्किंग के लिए और तीन मार्क्स आपको दिए जाएंगे सही मार्किंग के लिए, यानी कि वन बाई थर्ड की यहाँ पर निगेटिव मार्किंग होगी। उसके बाद में एडवांस टेस्ट आपका लिया जाएगा। एडवांस टेस्ट के बाद में अगर आप क्वालिफाई होते हैं तो आपकी मेरिट बनेगी। उस मेरिट के बाद में भी आपका एक स्किल टेस्ट लिया जाएगा। ट्रेड टेस्ट और स्किल टेस्ट के बाद में ही आपको यहाँ पर सिलेक्शन मिलेगा। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जितनी भी होनी चाहिए सब आपकी रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से होनी चाहिए, बोर्ड ऑफ टेक्निकल एजुकेशन या फिर सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट किसी से रिकॉग्नाइज ज़रूर होनी चाहिए। अब यहाँ पर बताया गया है कि आपके पास हायर अगर क्वालिफिकेशन है तो बिल्कुल भी आप उसके लिए किसी भी प्रमोशनल के लिए पात्र नहीं होंगे। तो ये थी सारी जानकारी। आपको अगर फॉर्म भरना है तो फॉर्म भरने के लिए यहाँ पर करंट ओपनिंग का टैब था, अप्लाई ऑनलाइन के टैब पर क्लिक कर देंगे और यहीं से आपको फॉर्म फिलअप भी आपको मिल जाएगा। यहाँ से फॉर्म फिलअप कैसे करना है तो यहाँ पर देखिए आएंगे। अब उसके बाद में ऑनलाइन प्रक्रिया भरने के लिए ये सारी जानकारी दी है। Click here to apply online के टैब पर क्लिक करेंगे। साइंटिफिक असिस्टेंट की पोस्ट है, हिंदी या इंग्लिश का विज्ञापन है, एडवर्टीजमेंट पर टैप करके रजिस्टर पर क्लिक कर देंगे। मैं यहाँ पर फिलहाल फॉर्म फिलअप के वीडियो नहीं बता रहा हूँ, मैंने बता दिया कि फॉर्म किस तरीके से भरना है। फॉर्म फिलअप का मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा। फिलहाल ये वीडियो आपको कैसा लगा है वीडियो पे comment करके हमें ज़रूर बताइएगा। इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिए।